उदव ठाकरे ने आखिरकार अपने मंत्री बना ही लिये लेकिन पिछले 15 दिनों से मंत्राले की बटवारे को लेकर चल रहा विवाद अभी खत्म नहीं हुआ है गटबंदन की खाई और चौड़ी हो गई है और ऐसा लग रहा है कि उदव ठाकरे ने मुख्रमंत्री बन कर मुसीवत मोल ले ली है क्या है पूरा मामला देखते हैं स्रपॉर्ट महराष्टर में सरकार बनने में जितना समय लगा उतना ही समय मंत्री मंडल के बटवारे में लगा उदफ ठाकरे ने आखिरकार अपने मंत्री चुन लिये लेकिन मंत्री मंडल के बटवारे के साथ ही गटबंदन की गाट कमजोर होती दिखाई दे रही है जिस पार्टी को मनाने में उदफ ठाकरे को सबसे जादा समय लगा वही पार्टी सबसे कम समय में ठाकरे का साथ छोड़ने की योजना बना रही है यहाँ बात कॉंग्रिस की हो रही है जिसके दर्वाजे पर जाते जाते उदफ ठाकरे और NCP प्रमुक शरत पवार की जूते घिस गए थे शिवसेना प्रमुक उदफ ठाकरे की सरकार में जिस तरह कॉंग्रिस को दरकिनार किया गया है उससे पार्टी के नेता खास से नाराज है दरसल उदफ ठाकरे के मंत्री मंडल के गठन में देर होने का सबसे बड़ा कारण विभागों के बटवारे को लेकर चल रही रसा कसी ही थी एंसीपी और कॉंग्रिस के सहयोग से मुख्यमंत्री बनने वाले उदफ ठाकरे के सामने सबसे बड़ी समस्या दोनों पार्टियों को खुश रखने की थी कॉंग्रिस मांग कर रही थी कि अगर उन्हें उपमुख्यमंत्री का पद नहीं दिया गया है तो ग्रह मंत्राले और वित मंत्राले उन्हें दिया जाए लेकिन एंसीपी इस बात के लिए तैयार नहीं थी शरतपवार को भी यही दोनों या फिर इनमें से एक मंत्राले चाहिए था इसके कारण विभागू का बटवारा नहीं हो पा रहा था लेकिन जब बटवारा हुआ तो ऐसा हुआ कि कॉंग्रेस के कुछ नेता नाराज हो गए एंसीपी को तो वित मंत्राले दिया गया और बात में उपमुख्यमंत्री का पद भी दिया जाएगा लेकिन कॉंग्रेस के हाथ में कुछ नहीं आया उसे ना तो ग्रह मंत्राले मिला और ना ही वित मंत्राले शिवसेना ने ग्रह मंत्राले अपने पास रख लिया क्योंकि उसे शिवसेनिकों को पुलीस से सुरक्षा चाहिए और पुलीस विभाग की जिमेदारी अगर किसी दूसरी पार्टी के पास होती तो उसे बार बार सिफारिश करनी पड़ती हाला कि कॉंग्रिस को राजस्पो मंत्रा ले दिया गया है लेकिन इससे कॉंग्रिस के नेता खुश नहीं है ये बात अलग है कि आनन फानन में कॉंग्रिस कोई फैसला नहीं लेना चाहती है लेकिन पार्टी के भीतर इस बात को लेकर विचार किया जा रहा है कि अगर उन्हें इसी तरह दरकिनार किया जाता रहा तो ज्यादा दिनों तक सरकार नहीं चल पाएगी बता दे कि उदफ ठाकरे के मंत्री मंडल में शिवसेना को ग्रह मंत्राले, पी डबलूडी, शेहरी विकास और उद्योग जैसे मंत्राले मिले है जबकि कॉंग्रिस को राजस्प, महिला एवं बाल कल्यान, आधी जैसे छोटे मंत्राले का जिम्मत सौपा गया है दूसरी और NCP को वित मंत्राले, ग्रामीन विकास मंत्राले और जलस अंसादन जैसे विभाग मिले है अब कॉंग्रिस का मानना है कि एक तो उसे कम मंत्राले दिये गए हैं और दूसरी और जो मंत्राले चाहिए था, वो नहीं दिया गया ऐसे में उदफ ठाकरे की सरकार की मुसीबतیں बढ़ती नजरा रही है ठाकरे कितने समय तक मुख्यमंटरी रह पाते हैं ये कहना मुश्किल दिखाई पड़ रहा है इसे में कॉंग्रेस को ना राध तो होना ही था कॉंग्रेस ने उदव ठाकरी को मलाईदार पत के लिए समर्थन दिया था ना कि विधान जबा में बैट कर तालिया बजाने के लिए इसी तरह की खबरे में आपके लिए लाती रहूंगी तब तक के लिए बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया